नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम मिडिल हिमालय के बारे में पढ़ेंगे या कहा जाए मध्य हिमालय के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले आपने ट्रांस हिमालय अच्छे से पढ़ लिया, ग्रेट हिमालय अच्छे से पढ़ लिया और हम पढ़ते हैं लेसर हिमालय। इस लेसर हिमालय के कुछ नाम हैं जो आपको याद रखने हैं। इसे लेसर हिमालय के साथ साथ मिडिल हिमालय या हिमाचल हिमालय भी कहा जाता है। और ये हिमालय रेंज बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रेस्ड है, सैंडविच की तरह देख रहे हैं, ग्रेट हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीचों बीच है ना, तो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रेस्ड है ये। इसकी एवरेज हाइट 3500 मीटर से लेकर 4500 मीटर के आसपास है और एवरेज विड्थ 60 किलोमीटर से 80 किलोमीटर के आसपास है। अब आप कहेंगे कि सर जो ग्रेट हिमालय था उसकी एवरेज हाइट आपने इकसठ सौ किलोमीटर बताई थी, 6100 किलोमीटर, और यहाँ पे एवरेज हाइट 3500 मीटर से 4500 मीटर के बीच में क्यों है? ऐसा बच्चों इसलिए क्योंकि ग्रेट हिमालय कंटिन्यूस था, जबकि ये मध्य हिमालय कंटिन्यूस नहीं है। इसकी कुछ कुछ रेंज के बाद बीच में डिसकंटिन्यूटी है। इसी कारण से अलग-अलग जो पर्वत श्रेणी है इसके अंदर उनकी अलग-अलग हाइट है एवरेज, तो इसलिए इसकी एवरेज हाइट वेरी कर रही है, 3500 मीटर से लेकर 4500 मीटर के बीच में है। और इस मध्य हिमालय के अंदर तीन महत्वपूर्ण पर्वत श्रेणियाँ जो आपको बहुत याद रखनी है। जम्मू कश्मीर वाले इलाके में मुख्य तौर पर पीर पंजाल पर्वत श्रेणी है, हिमाचल प्रदेश में मुख्य तौर पर धौलाधर पर्वत श्रेणी फैली हुई है और नेपाल के अंदर महाभारत पर्वत श्रेणी है। ये तीन पर्वत श्रेणी मध्य हिमालय का भाग है, ये आपको याद रखना है। इस मध्य हिमालय में कुछ बहुत मुलायम मखमली घास के मैदान पाए जाते हैं। जैसे जम्मू कश्मीर में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उन्हें मर्ग कहा जाता है और इसी नाम से दो तीन स्थान बहुत फेमस है, जैसे गुलमर्ग हो गया, सोनमर्ग बहुत फेमस स्थान है जम्मू कश्मीर में, ये ही घास के मैदान है। और उत्तराखंड में इन घास के मैदानों को बुग्याल कहा जाता है, जैसे बेदनी बुग्याल, बरनाला बुग्याल, अली बुग्याल, ये बहुत फेमस हैं। और इस लघु हिमालय के अंदर बहुत सारे हिल स्टेशन हैं जहाँ पर टूरिस्टों का तांता लगा रहता है। जैसे हिमाचल प्रदेश में डलहौजी है और शिमला है, मनाली है, कुल्लू, मंडी, धर्मशाला बहुत फेमस है हिमाचल प्रदेश में। उत्तराखंड में मसूरी बहुत फेमस है भैया, पर्वतों की रानी कहा जाता है इस जगह को। नैनीताल, रानीखेत, अल्मोड़ा और मुक्तेश्वर, ये बहुत फेमस हिल स्टेशन है इस लघु हिमालय के अंदर। कुछ घाटियाँ पाई जाती हैं, घाटियाँ आप समझ पा रहे हैं, जैसे लघु हिमालय और महान हिमालय के बीच में ये घाटियाँ पाई जाती हैं। कश्मीर घाटी हो गई जो कि महान हिमालय और मध्य हिमालय का जो पीर पंजाल पर्वत श्रेणी है इसके बीच में है। कुल्लू घाटी जो महान हिमालय और मध्य हिमालय की धौलाधर रेंज है इसके बीच में पाई जाती है। और काठमांडू घाटी ये आपकी महान हिमालय और महाभारत जो पर्वत श्रेणी है नेपाल के अंदर ये वैली पाई जाती है। इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है लेसर हिमालय के बारे में।